नमस्कार दोस्तों, सबसे बड़ी गलती करने जा रहा हूं अनलिमिटेड 5G data के लिए और वन जीबी स्पीड जो कि अनलिमिटेड डेटा मिल सके, वो भी सबसे सस्ते रिचार्ज में, जिसमें कि आपने थंबनेल पे देख लिया होगा। इतनी बड़ी ब्लंडर मिस्टेक कैसे कर सकता हूं, क्योंकि अभी करी नहीं है, करने जा रहा हूं, क्योंकि यहाँ पे इतने सस्ते प्राइस में कभी भी जियो एक साल के लिए unlimited Jio True5G network पे अनलिमिटेड डेटा नहीं देगा। लेकिन क्या परेशानियों का सामना मुझे करना पड़ेगा और किस किस तरीके से, मैं कोशिश भी करूंगा एक अच्छे ऑफ़र के लिए, क्योंकि मैं आपको एक क्लिप सुनवाना चाहता हूं कि मेरे पास जियो की तरफ से कॉल आई थी और स्पेशल ऑफ़र था मेरे लिए कि मैं दो सौ उनतालीस रुपये से ऊपर का रिचार्ज करवाता हूं।
सर आपके इसी नंबर पे ऑफ़र चल रहा है सर। ऑफ़र ये है कि आप दो सौ उनतालीस का चार्ज कराएंगे तो आपको अट्ठाईस दिन तो मिलेंगे ही, प्लस आपके अट्ठाईस दिन पूरे होने के बाद आपको पंद्रह दिन एक्स्ट्रा मिलेंगे सर।
तो आपने सुन लिया, मुझे पंद्रह दिन एक्स्ट्रा मिलेंगे, लेकिन वो ये टर्म्स एंड कंडीशन नहीं है कि सिर्फ मुझे दो सौ उनतालीस रुपये या उससे ऊपर का, मैं कितना भी ऊपर का रिचार्ज करवाऊँ, मतलब मिनिमम मुझे दो सौ उनतालीस रुपये का रिचार्ज करवाना है, क्योंकि ये ऑफ़र तब दिया जाता है तब आप लंबे टाइम से रिचार्ज ना करवाएं। और मैंने स्पेशली चार दिन विदाउट रिचार्ज में वेट ही कर रहा था कि जियो की तरफ से कॉल आए तभी रिचार्ज, तो फाइनली आज वो कॉल भी आ गई और ऑफ़र भी मिल गया मुझे। मतलब मैं रिचार्ज करूँगा तो पंद्रह दिन डेफिनेटली फ्री मिलेंगे और आपके सामने सबसे चीपेस्ट रिचार्ज। और मैं आपको प्रूफ दिखाऊं तो आप यहाँ पे ये प्रूफ देखेंगे तो साफ तौर पे आपको जो नंबर है मेरा उस पे कोई रिचार्ज नहीं है। और हमने मतलब पिछली बार भी पंद्रह सौ उनसठ रुपये का रिचार्ज करवाया था और क्या मुझे बेनिफिट मिले थे, मतलब उसमें कोई नहीं मिले थे, डायरेक्टली मैं कंटिन्यू यूज़ करता चला जा रहा था। मैं करवा रहा था दो सौ उनसठ रुपये का रिचार्ज आता है शायद, जो कि कैलेंडर वाइज मंथ के हिसाब से, लेकिन वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव पड़ रहा था। पंद्रह सौ उनसठ डिवाइडेड बाय आप ग्यारह करेंगे तो मैं आपको करके दिखाऊं, पंद्रह सौ उनसठ डिवाइडेड बाय ग्यारह तो मतलब एक सौ इकतालीस रुपये पर मंथ मुझे पड़ जाएगा। ग्यारह के इसलिए कराए क्योंकि ये पूरे एक साल के लिए तीन सौ छत्तीस दिन के लिए मिलता है। यहाँ पे ये आपको मतलब तीन सौ छत्तीस दिन और टोटल जीबी ऑफ डेटा जो है वो चौबीस है, लेकिन जैसे ही मैं फाइव जी डेटा पे जाऊंगा वहाँ पे मुझे अनलिमिटेड डेटा मिलेगा। मैं साफ तौर पे वार्निंग दे दूं क्योंकि इस रिचार्ज में कुछ भी हो सकता है। मैं जो पैसे इन्वेस्ट कर रहा हूँ आपको दिखाने के लिए कर रहा हूँ, लेकिन आप जो रिचार्ज करवाए वो कौन से रिचार्ज बेस्ट रहेंगे उस पर भी बात करेंगे। लेकिन चलते हैं और रिपीट करते हैं इस रिचार्ज को। बट आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। रेगुलर अपडेट के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। एक चीज़ जरूर कहना चाहूँगा, आप भी चाहते हैं अपने घर में एक बेस्ट वायरलेस ब्रॉडबैंड लगवाना, जो कि जियो धन धनाधन ऑफर के साथ इस time limited time period offer चल रहा है, जिसमें आपको पचास दिन फ्री, मतलब आप थर्टी एम बी पी एस का प्लान लेते हैं तो आपको मिनिमम हंड्रेड एम बी पी एस की स्पीड मिलेगी, दो मंथ फ्री, छः महीने का प्लान। और डिवाइस के प्राइस देखेंगे तो वैसे ही बहुत ज़्यादा कॉस्टली है, लेकिन ये सब कुछ आपको फ्री मिलेगा। 500 प्लस वो मतलब लाइव टीवी चैनल हो गए, ओटीटी बंडल हो गया और बहुत सारी, क्योंकि इसमें आपको जियो फोर के एच टी वी मिलता है, मतलब आपको सारी फैसिलिटी मिलती हैं, वो भी सिर्फ पाँच सौ निन्यानवे रुपये से स्टार्ट हो जाता है। इसी वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, वहाँ पे जाइए और अपने लिए आज ही बुक कीजिए मात्र हज़ार रुपये में, और फुल इंस्टॉलेशन और डेमो लीजिए जियो की ऑफिशियल टीम के तरफ से। रियली मैं खुद यूज़ कर रहा हूँ, बहुत ज़्यादा अच्छा एक्सपीरियंस है मेरा। वापस आते हैं टॉपिक पे और करते हैं रिपीट प्लान। तो यहाँ पे जो मैं रिचार्ज करने जा रहा हूँ वो बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है, क्योंकि मैं इसकी बिल्कुल इजाज़त नहीं दूंगा किसी को भी करना चाहिए, लेकिन मैं रिस्क खेलना चाह रहा हूँ। इसमें वैसे डिटेल में आपको दिखा दूँ साफ तौर पे, तो व्यू डिटेल करेंगे तो Validity प्लान जो है वो 336 दिन है, मतलब 11 महीने पड़ते हैं। चौबीस जी बी डेटा मिलता है, अनलिमिटेड वॉइस और 3600 मैसेज मिलते हैं, मतलब एक ही बारी में दे दिया, लेकिन इतने मैसेज यूज नहीं होते। Jio TV, Jio cinema, Jio cloud. Jio cinema का प्रीमियम नहीं मिलता, जो नॉर्मली आपको मिल रहा होगा वही मुझे मिलता है। और इसमें एक अच्छी चीज़ अच्छी है, unlimited five G data for eligible subscribers. That means मैं एलिजिबल हूँ क्योंकि मैं फाइव जी नेटवर्क का यूज़ कर रहा हूँ। ऊपर देखेंगे आप तो मेरे नेट मोबाइल में फाइव जी नेटवर्क देखने के लिए मिल जाएंगे। तो ये हो गई सारी डिटेल और चलते हैं आगे प्लान पे। अब है क्योंकि हम भीम से नहीं करेंगे, हम करेंगे कुछ अलग तरीके से पेमेंट। तो यहाँ पे आप देखेंगे अभी मैं एक्चुअली ट्राई कर रहा था तो वहाँ पे वो कैंसिल हो गई थी पेमेंट, क्योंकि मुझे लाइव आपको दिखाना था पेमेंट करके। तो फाइनली रिचार्ज कंप्लीट हो चुका है पंद्रह सौ उनसठ रुपये का, जो कि रियली एक्सपेंसिव रिचार्ज है। तब पंद्रह सौ उनसठ रुपये का रिचार्ज करवाने के बाद एक्चुअली आपको ये नहीं मालूम हो कि ये सच में कि अब जो इसकी Validity आपको देखने के लिए मिलेगी वो 25 फरवरी 2025 तक ये चलेगा या नहीं चलेगा, क्योंकि ये एक साल का रिचार्ज हो चुका है, 11 मंथ का, और मुझे खुद को बिलीव नहीं है कि ये इतना चलेगा। शायद जैसी जियो अपने 5G recharge launch करे तुरंत ही ये रिचार्ज को दरकिनार करके और मुझे शायद एक्स्ट्रा पे करना पड़े, क्या करना पड़े वो मैं आपको कंटिन्यू बताऊंगा। इसलिए कह रहा था चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। और यहाँ पे जैसे कि यहाँ पे ना आप प्लान डिटेल भी देखेंगे तो इसमें ये सारी कुछ मतलब जो हमने कहा था वो चीज़ आपको देखने के लिए मिल जाती है। तो और इसमें मतलब अब जो पहले होता था कि तेईस दिन के पहली Validity मिलती थी तो वो भी सीन नहीं है कि यहाँ पे आप देखेंगे जो पहले डेटा मिला है, जो हमें पहले भी मतलब पुराने रिचार्जों में भी हमें ये फेस करना होता था, पहले जो Validity मिलती थी वो सिर्फ तेईस दिन की मिलती थी। जो सबसे ऊपर भी देखेंगे आप सिर्फ तेईस दिन की Validity मिली है। लेकिन जैसे ही आप नीचे देखेंगे तो यहाँ पे ये ऐड ऑन हो चुकी है, जो कि मुझे अब 25 फरवरी 2025 तक अनलिमिटेड 5G data मिलता रहेगा, लेकिन और कोई सर्विस नहीं मिलेंगी। जो 4G service है वो मिलेंगी, जिसमें कि 3600 मैसेज और अनलिमिटेड वॉइस कॉल, और इसमें कुछ खास चीज़ें देखने के लिए मिलती। दस रुपये का रिचार्ज एक सदी पहले करवाया था, तो मैं मतलब सदी तो नहीं हुई होगी, सत्रह में करवाया था, तो अभी तक बैलेंस ऐसे ही रखा हुआ है। और यहाँ पे ये आपको देखने के लिए मिल जाता है। लेकिन बात करी जाए तो आपके लिए कौन से बेस्ट प्लान है, अभी स्पीड टेस्ट भी करेंगे और थोड़ा सा स्टेबल हो जाएगा तब तक नेटवर्क। तो मैं हमेशा आपको ये रिकमेंडेड करूँगा कि आप इतना महंगा भी ना करवाएं तो इतना सस्ता भी रिचार्ज नहीं करवाएं जितना मैंने करवा लिया है कि चलेगा या नहीं चलेगा, अभी तक डाउट है मुझे। लेकिन यहाँ पे जो सबसे बेस्ट रिचार्ज है, आप अलग से इंडिविजुअल ओटीटी खरीदते हैं वहाँ पे आपको ज़्यादा बेनिफिट देखने के लिए मिलते हैं, नहीं तो यहाँ पे आप इनबिल्ड लेते हैं तो वो सिर्फ मोबाइल तक रिस्ट्रिक्टेड रह जाते हैं, तो इसलिए मुझे बेकार लगते हैं जो मोबाइल फ़ोन के साथ आपको ओटीटी प्लेटफॉर्म दिए जाते हैं टेलीकॉम कंपनी के द्वारा। वैसे तो दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये का रिचार्ज बिल्कुल बेस्ट है, इसमें आपको सारी फैसिलिटी मिलेगी और जियो आगे कितनी भी एक्सटेंड करे कुछ भी करे उसमें आपको hundred to ten percent unlimited five G data use करने के लिए मिलेगा। क्योंकि अभी रिसेंटली वीडियो आ रही है कि उसमें ये मतलब बताया जा रहा है कि अब जो मंथली फाइव जी रिचार्ज आएंगे वो पाँच सौ रुपये पर मंथ के आएंगे, उसमें रिस्ट्रिक्शन होगी, आपको अनलिमिटेड डेटा नहीं मिलेगा। लेकिन वो आने वाला टाइम ही बताएगा, वो हम आपको रेगुलर अपडेट करते रहेंगे कि क्या स्थिति होने वाली है फाइव जी की, स्पेशली टेलीकॉम सेक्टर में, क्योंकि जिस तरीके से एक्सपेक्टेशन लगाई गई थी वो एक्सपेक्टेशन पूरी तरीके से क्लियर नहीं हो पाई टेलीकॉम की, इसलिए अभी तक वो आपको अनलिमिटेड फाइव जी डेटा और अनलिमिटेड फाइव जी डेटा के बहाने उसके ऊपर नई नई सर्विस आपके ऊपर चेपना चाह रहे हैं। लेकिन यहाँ पे बात करी जाए तो यही सबसे बेस्ट रिचार्ज। बाकी तीन महीने का जो है तो मैं ये नहीं कहूँगा फिर तो आपको वैल्यू पैक में जाना चाहिए कि तीन महीने का तो रिस्क कोई भी ले सकता है, तो वो फिर आपको तीन सौ पचानवे रुपये का। बहुत ज़्यादा लोग कहते हैं कि मैं गूगल पे से पेटीएम से रिचार्ज कर रहा हूँ तो ये रिचार्ज दिखाई नहीं देते। ये सिर्फ आप माई जियो एप्लीकेशन पे ही रिचार्ज कर सकते हैं और कहीं रिचार्ज नहीं कर सकते, क्योंकि जियो जो ये फैसिलिटी देता है वो माई जियो एप्लीकेशन पे ही देता है। तो इसलिए आप ज़्यादा दूर की एक्सपेक्टेशन मत कीजिएगा कि मैं इस एप्लीकेशन पर उसके एप्लीकेशन पर ढूंढ रहा हूँ मुझे नहीं मिल रहा है। बहुत ज़्यादा लोगों की कमेंट आती रहती है, इसलिए मैं इंडिविजुअल डिस्क्राइब कर रहा हूँ। और फाइनली वो टाइम आ चुका है जिसपे कि अब हम टेस्ट करेंगे 5G स्पीड पे कि अभी तक रिचार्ज ख़त्म था, अब फाइनली दोबारा से टाइम आ चुका है। तो फ़िलहाल नेटवर्क तो फुल आ रहे हैं, लेकिन ये मैं मल्टीपल इंटरफेरेंस के अंदर हूँ, तो मुझे जितनी एक्सपेक्टेशन है कि 700 मेगाहर्ट्ज़ स्पेक्ट्रम ही कनेक्ट होगा बैंड मेरे मोबाइल से। तो यहाँ पे जो स्पीड है 200 भी पहुँच जाए बहुत बड़ी बात है, क्योंकि हमने पीछे भी बहुत बार टेस्ट किए तो यहाँ पे कम है, 200 तक फ़िलहाल पहुँच जाती थी, लेकिन अब कहीं ना कहीं इफ़ेक्ट देखने के लिए मिला है। और मैं एक टेस्ट लिया हूँ, वैसे रिक्वायरमेंट तो नहीं है क्योंकि सही चल रहा है, लेकिन एक आउटडोर टेस्ट लेके आऊँगा जिसमें कि मैं आपको बता पाऊँ कि कितनी स्पीड एक्चुअली मिल रही है। लेकिन मल्टीपल इंटरफेरेंस में ये थोड़ी सी प्रॉब्लम रहती है, लेकिन आप इतना इंटरनेट एक्सेस कर सकते हैं कि उसमें आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। तो ये सब कुछ आपको मतलब कनेक्टिविटी सब कुछ ही अच्छी देखने के लिए मिलती है। और अब ये कब तक मिलेगी, एक सबसे बड़ा सवाल ये है, क्योंकि इंटरनेट हम कंटिन्यू यूज़ कर रहे हैं, चौबीस जी बी डेटा वो ख़त्म होगा नहीं क्योंकि वो फोर जी पे है। जब मैं कभी फोर जी नेटवर्क पे शिफ्ट होऊंगा, मतलब फाइव जी नेटवर्क नहीं आ रहे या ऐसे क्षेत्र में चला गया जहाँ पे फोर जी वो फाइव जी कनेक्टिविटी नहीं है, तो वो फोर जी डेटा यूज़ होगा, नहीं तो वो चौबीस का चौबीस जी बी डेटा ऐसे ही रखा रहेगा। अब देखते हैं कि आने वाले टाइम में क्या चेंज होता है प्लान के अंदर और किस तरीके की परेशानी का मुझे सामना करना पड़ेगा, वो भी आपको मैं टाइम टू टाइम अपडेट करता रहूँगा। रेगुलर अपडेट के लिए एक छोटा सा काम जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।